Welcome to Upssscclasses and subscribe my YouTube channel.
Hello दोस्तों, agriculture JE Upssscclasses में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं प्रैक्टिस सेट 15 जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर का सीरीज है ये, और ये व्याख्या सहित हल प्रश्न पत्र, इसमें मैं व्याख्या भी करूंगा, आप लोगों को समझाऊंगा, बताऊंगा। तो प्रश्न नंबर फर्स्ट है दोस्तों। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करिएगा, और आज मुझे लाइक हर व्यू पे लाइक चाहिए क्योंकि आज दिवाली है और मैं टाइम निकाल कर आप लोगों के लिए वीडियो डाल रहा हूं, तो आज मुझे हर व्यू पे लाइक चाहिए। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जितना ज़्यादा लाइक करेंगे, हम सोचेंगे कि आप चलिए ठीक है, आप लोग हमारा जो है हेल्प कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं हमको, उतना ही हमें उत्साह मिलेगा वीडियो डालने में। <clears throat> प्रश्न नंबर फर्स्ट है दोस्तों, रक्षक फसलें कहलाती हैं। आप रक्षक फसलें होती कौन सी हैं दोस्तों, ये जान लीजिए। रक्षक फसलें वह फसलें होती हैं दोस्तों, जैसे मान लीजिए कोई मेन फसल है, आप गन्ना उत्पादन कर रहे हैं या गेहूं उत्पादन कर रहे हैं, उसके चारों तरफ 8-10 पंक्तियां जो है सुरक्षा के लिए, उस फसलों की सुरक्षा के लिए जो है आप कोई और फसल बो देते हैं जो उस फसल की सुरक्षा कर रहा है, तो उसे रक्षक फसलें कहते हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट है दोस्तों, रक्षक फसलें कहलाती हैं कौन सी हैं? ऑप्शन ए है गन्ना प्लस पटसन, ऑप्शन बी है गेहूं प्लस सरसों, ऑप्शन सी है आलू प्लस मूली, ऑप्शन डी है गन्ना प्लस आलू। तो इसका राइट आंसर दोस्तों होगा ऑप्शन ए गन्ना प्लस पटसन। गन्ना हम मेन फसल के रूप में उगाते हैं और पटसन जो है उसकी सुरक्षा के लिए चारों तरफ खेत के 3-4 लाइन जो है पटसन का बो देते हैं, जिससे गन्ना की सुरक्षा होती है। प्रश्न नंबर 2 है दोस्तों कि एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? ऑप्शन ए है जीरो फ्लेमिया, ऑप्शन बी है एंथ्रेस, ऑप्शन सी है स्कर्वी, ऑप्शन डी है अल्टी मलेरिया, अस्टी मलेरिया दोस्तों। तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा आपका सी, एस्कॉर्बिक एसिड जो है <clears throat> स्कर्वी रोग में जो है होता है, एस्कॉर्बिक एसिड से स्कर्वी रोग होता है। और स्कर्वी रोग दोस्तों विटामिन सी की कमी के कारण होता है, तो ये एस्कॉर्बिक एसिड ही होगा। प्रश्न नंबर थर्ड है दोस्तों, 3 है कि चीकू उत्पादन में प्रथम स्थान वाला देश कौन सा है? ऑप्शन ए है पाकिस्तान, ऑप्शन बी है ब्राजील, ऑप्शन सी है मैक्सिको, ऑप्शन डी है भारत। तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर बी है कि चीकू का उत्पादन प्रथम स्थान जो है ब्राजील है। भारत जो है आम में, आम उत्पादन में प्रथम स्थान है, आम का निर्यात ज्यादा करता है भारत। प्रश्न नंबर 4 है दोस्तों कि भूमि विकास बैंक किसानों को ऋण उपलब्ध कराता है।
ऑप्शन ए है लंबी अवधि के लिए, ऑप्शन बी है कम अवधि के लिए, ऑप्शन सी है केवल भूमि सुधार के लिए और ऑप्शन डी है मध्यम अवधि के लिए। तो दोस्तों जो है भूमि विकास बैंक जो है ऑप्शन नंबर ए है कि लंबी अवधि के लिए जो है ये ऋण उपलब्ध कराता है। इसका उद्देश्य जो होता है किसानों पर विकास कार्य जैसे फार्म की सिंचाई के लिए कुएं, नालियां, घर बनवाना, पंपिंग सेट लगवाना, tractors, sprayers, combine, duster, thresher और मशीनों के क्रय के लिए दीर्घकालीन ऋण स्वीकृत कराना। ये दीर्घकालीन जो है ऋण स्वीकृत कराता है भूमि विकास बैंक ताकि आप कृषि में प्रयोग होने वाले यंत्रों को खरीद सकें। प्रश्न नंबर पांच है दोस्तों कि मृदा को काया पलट में सहायक होता है, कौन सा होता है दोस्तों? ऑप्शन ए है गाय, ऑप्शन बी है केचुआ, ऑप्शन सी है बिल्ली, ऑप्शन डी है हाथी। तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो केचुआ होगा। केचुए को जो दोस्तों किसान का सच्चा मित्र कहा जाता है। केचुआ मृदा में कार्बनिक पदार्थों को मिलाकर मृदा संरचना में सुधार भी करता है और मृदा में बीट करके मृदा को संरंध बनाता है, ज्यादा संरंधता जो है बनाता है। अतः केचुआ मृदा को कायापलट कहा जाता है। प्रश्न नंबर सिक्स है दोस्तों कि भारत में वीर्य तनुकरण की संस्तुत दर कितनी है? ऑप्शन ये है एक अनुपात बीस, ऑप्शन बी है एक अनुपात चालीस, ऑप्शन सी है एक अनुपात दस और ऑप्शन डी है एक अनुपात पांच सौ। तो भारत में वीर्य को पतला करने के लिए की दर जो है एक अनुपात बीस जो है, है। ऑप्शन ये बिल्कुल राइट आंसर है। पश्चिमी देशों में एक अनुपात सौ और दक्षिणी देशों में एक अनुपात पांच सौ और तथा कुछ क्षेत्रों में एक अनुपात चार सौ रखते हैं। ये रखते हैं दोस्तों पश्चिमी देशों में और ये रखते हैं आपका दक्षिणी देशों में। प्रश्न नंबर सेवन है दोस्तों, इसमें कोट का है, इसको आपको सही कोट चल, मिलान कराना है। सही कोट का चयन करें। फसल हो गए प्रमुख खरपतवार गेहूं, ऑप्शन ए सावा, धान में कोसानी, शरद गन्ना, फलेरिस माइनस, बरसीम। इसका आपको सही मिलान करना है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों, आप लोग ध्यान से देख लीजिए। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आपका डी। कैसे होगा? डी में पहला थर्ड गेहूं का आपको जो है फ्लेरिस माइनर से संबंधित है। दूसरा है आपका एक नंबर यानी धान का आपसे सावा से संबंधित है। चौथा है आपका तीसरे का चौथा यानी डी, शरद गन्ना में आपका मोथा जो है ज्यादा पैदा होता है और बरसीन में दोस्तों कासनी पैदा होता है। इस हिसाब से आप जो है इसका मिलान करेंगे। प्रश्न नंबर आठ है दोस्तों कि भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है कौन सा है? ऑप्शन ए है विधान चंद्र कृषि विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी है पंजाब कृषि विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी है गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी है केरल कृषि विश्वविद्यालय। तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा सी, गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय एवं तकनीकी विश्वविद्यालय जो है प्रथम जो है कृषि विश्वविद्यालय बना था। और ये किस सन में बना था दोस्तों ये भी जान लीजिए, ये 1960 में बना था।
प्रश्न नंबर नौ है दोस्तों कि बीज परीक्षण में टेट्राजोलियम क्लोराइड का प्रयोग किसके निर्धारण के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है जीवन क्षमता के लिए, ऑप्शन बी है शुद्धता के लिए, ऑप्शन सी है अंकुरण के लिए, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा ए कि बीज परीक्षण टेट्राजोलियम क्लोराइड का प्रयोग जीवन क्षमता के लिए किया जाता है, जीवन क्षमता का निर्धारण के लिए किया जाता है। प्रश्न नंबर दस है दोस्तों कि उत्तर प्रदेश में कितने सस्य जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? ऑप्शन ए है आठ, ऑप्शन बी है दस, ऑप्शन सी है बीस, ऑप्शन डी है नौ। तो जो है उत्तर प्रदेश में सस्य जलवायु जो है नौ जो है उसमें बांटा गया है, नौ क्षेत्रों में बांटा गया है। इसका राइट आंसर है दोस्तों ये। जबकि आंध्र प्रदेश में दोस्तों, आंध्र प्रदेश में आपका पांच सस्य जलवायु में बांटा गया है। आंध्र प्रदेश में दोस्तों आपका पांच सस्य जलवायु में बांटा गया है और उत्तर प्रदेश में नौ सस्य जलवायु में बांटा गया है। प्रश्न नंबर इलेवन है दोस्तों कि आलू को खेत व भंडारण दोनों में हानि पहुंचाने वाला कीट कौन सा है? ऑप्शन ए है फुदका, ऑप्शन बी है कटुआ कीट, ऑप्शन सी है आलू का सलभ और ऑप्शन डी है इपीलेक्ना भृंग। तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर सी है कि आलू का जो है सलभ वो आपका खेत में और भंडारण दोनों में आलू को हानि पहुंचाता है। प्रश्न नंबर ट्वेल्व है दोस्तों कि फूल गोभी का व्हिपटेल रोग निम्न में से किस एक की कमी के कारण होता है? ऑप्शन ए है क्लोरीन, ऑप्शन बी है सोडियम, ऑप्शन सी है मोलिब्डेनम, ऑप्शन डी है लोहा। तो दोस्तों फूल गोभी का व्हिपटेल जो है वो मोलिब्डेनम की कमी के कारण होता है। इसमें क्या होता है कि पत्ती जो है पूर्ण रूप से विकसित नहीं हो पाता है। मोलिब्डेनम की कमी के कारण पत्ती जो है फूल गोभी का सही रूप से विकसित नहीं हो पाता है और सक्रिय पत्ती की संरचना बन जाती है। किस तरह के? सक्रिय पत्ती की। तो ये रहे दोस्तों इस वीडियो के टॉप ट्वेल्व मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि आपके परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोग वीडियो को एक से दो बार देखिए और हो सके तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए ताकि जो भी मैं अपलोड दूंगा सबसे पहले आपको मिले। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।